दोस्तों, बॉलिवर्ट सूपर स्टार शारुक खान ने 2 नवंबर को अपना जनम दिन मनाया घर पूरी तरह से रोश्णी में नहाया हुआ था घर के बार फैंस का जमावडा लगा और फैंस को हर साल की तरह इस बार भी शारुक की एक जलक पाने का इंतिसार था लेकिन इस बार शारुक खान का बरत्य पूरी तरह से अलग हुआ क्योंकि बेटा आरियन खान अभी अभी जेल से बाहर आया है और अब आरियन खान को लेकर कई खबरे पहले भी आ रही थी कि वो किसी से बात नहीं कर रहा, बातों को रिस्पॉंड नहीं कर रहा लेकिन अब जो खबर आ रही है, वो तो और भी ज्यादा गंबीर है दोस्तों हालत यह है कि आरियन खान के माँ गौरी खान अपने बेटे से परिशान हो गई है और वो भी सिर्फ दो दिन में गौरी ने जबर्दस्ती आरियन का बलड टेस्ट तक करवा दिया जिसके लिए आरियन तयार नहीं था और शारुक के बर्दे वाले दिन जी हाँ शारुक के बर्दे के दिन आरियन ने घर के अंदर कोहराम मचा दिया तो क्या हुआ ऐसा सुबह सुबह क्यों हो गया हंगामा, सब कुछ आपको बताते हैं आप भी वीडियो को लाइक और शेयर करें और कमेंट करके अपनी राय अपनी बात जरूर रखें कि क्या आरियन खान को शारुक खान कभी पट्री पर ला पाएंगे तो आरियन खान 30 अक्टूबर को जेल से छूटने के बाद घर पहुँचे थे और आरियन को लेकर कई तरह के अपडेट्स हम आपको पहले ही बता चुकी हैं हमने आपको बताया था कि घर पर डॉक्टर्स की टीम बुलाई गई थी और ये भी हमने बताया था कि शारुक खान जल्दी अपने बेटे को अली बख शिफ्ट करने वाले हैं ताकि आरियन एकांत में रह सकें मीडिया और अपने दोस्तों से दूर रह सकें अब इस भी शारुक खान के घर मनत से जो खबर आ रही है वो हैरानी भरी है सूत्रों के मताबिक शारुक खान के बद्दे पर सुबह सुबह कहां तो घर में पार्टे और जैशने की तयारी चल रही थी और कहां अचानक पैथोलोजिस्ट को बुलाना पड़ा है जी हाँ मुंबई से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं कि मनत में आरियन खान का प्लड टेस्ट करवाया गया आरियन खान के कई तरके टेस्ट करवाए गए जिसमें से कई सारे वाइटल टेस्ट हैं तो कुछ हॉर्मोन और बिहेविरियल टेस्ट भी शामिल हैं और ये सब कुछ फैसला अचानक सुबह सुबह लिया गया जी हाँ इसके लिए कोई प्लैनिंग नहीं थी कोई तयारी नहीं थी गौरी खान की तरफ से अचानक से पैट स्पेशलिस्ट को बुलाया गया और जबरन जबरन आरियन खान के प्लट सेंपल लिये गया सूतरों के मताबिक आरियन खान ने प्लट टेस्ट से इंकार कर दिया था मगर आरेन की हरकतों से और आरेन की बातों से आरेन के चेकने चिलाने से गौरी खान दो दिन में ही परिशान हो चुकी है और इसलिए गौरी खान ने जबरदस्ती आरेन खान का प्लेट सेंपल जाज के लिए बिजवाया है जिसकी रिपोर्ट आना बाकी है गौरी खान जानना चाहती है कि आखिर आरेन के शरीर में ऐसा क्या बदल गया कि जेल से आने के बाद आरेन खान 360 डिगरी बदला हुआ नजर आ रहा है उसका बीएवियर उसका बरताव सब कुछ बदला हुआ है आगे देखिए सूत्रों के मताबिक शारुक खान के बदल पर सुबह सुबह ही आरेन खान ने घर के अंदर तमाशा खड़ा कर दिया जो कि लगभग पागल पन के दौरे जैसा था जी हाँ आरेन के जेल से बाहर आने के बाद हालत वैसे ही ठीक नहीं है और सूत्रों के मताबिक शारुक के बदल पर सुबह सुबह जब आरेन खान से जशन की बात की गई पार्टी की बात की गई तो आरेन खान बुरी तरह से चिलाने लगे हालत ये थी कि आरेन ने अपने पिता शारुक को बद्दी विश्वी नहीं किया था मगर पहले ही तमाशा खड़ा कर दिया हाला कि घर में मौजूद लोगों के मताबिक कुछ तेर बाद आरेन संबला और अपने पिता शारुक खान को बद्दी विश्वी किया लेकिन तब तक आरेन काफी कुछ हंगामा मचा चुका था और शारुक के साथ गौरी भी आरेन के इस behavior से बेहत ज्यादा परेशान हो गई और इसलिए आनन पानन में पैट स्पेशलिस्ट को बुलाया गया और blood test conduct करवाया गया आगे देखिए शारुक खान पहले चाते थे कि अली बाग में उनका जनम दिन मनाया जाए मगर आरेन खान इसके लिए तयार नहीं हुए जी हाँ आरेन ने फिलाल कहीं भी बाहर जाने से खुदी इंकार कर दिया है और इसलिए मननत में ही जशन का प्रोग्राम बनाया गया लेकिन उस पर भी आरेन ने सुबह सुबह ही पानी पेर दिया माना जा रहा है कि जेल में रहने के बाद आरेन की मानसिक खालत बेहत ज़्यादा खराब हो चुकी है जेल में रहने के बाद आरेन की दिमागी हाला ठीक नहीं है ये बाद शारुक खान के साथ गौरी खान भी जान चुकी है और इसलिए शारुक के बहद्दे पर सुबह सुबह पार्टी के बज़ाए पेट स्पेशलिस्ट को बुला लिया गया और उसकी रिपोर्ट भी जल्दी आ जाएगी यही नहीं गौरी खान ने मुंबई के एक बड़े न्यूटरिनिस्ट को भी बुलाया ताकि आरेन खान की हेल्थ के मताबिक उसका डाइट प्लैन तैयार किया जाए और उसी हिसाब से उसके शेरी को ठीक किया जाए क्योंकि मानसिक के साथ-साथ शारीर क्रूप से भी आरेन खान बेहत कमजोर हो चुके है और न्यूटरिनिस्ट के लिए भी अलग-अलग से बलड टेस्ट करवाया गया ताकि सही डाइट चार्ट तैयार किया जाए आई जा रही है आरेन खान की मानसिक हालत को देखकर आरेन की शारीरिक हालत को लेकर गौरी खान लगातार चिंता में है और अपने कई दोस्तों से भी इसे लेकर बात कर चुकी है वैसे हम तो एक बात जरूर कहना चाहेंगे कि शारुक खान और गौरी खान अपने बेटे का अभी इतना जो ध्यान रख रहे हैं इतना जो वक्त दे रहे हैं अगर यही वक्त और ध्यान पहले दिया होता तो शायद जी हाँ शायद ये कंडिशन आती ही नहीं तो आपका इस पर क्या कहना है दोस्तों कमेंट में आप भी अपनी बात अपनी राइश जरूर रखें और वीडियो को लाइक और शेयर कर अपना प्यार और सपोर्ट भी जरूर दिखाएं तो शारुक खान के बेटे आरियन खान को फाइनली 30 अक्टूबर को जमानत के बाद जेल से बाहराना नसीब हुआ खुद शारुक खान एक महिने तक आरियन की जमानत के लिए दिन राद जुटे रहे कई सारे वकीलों की फाश खड़ी करदिया और उसके बादी जमानत मिल पाई अब जमानत मिल तो गई लेकिन रद भी हो सकती है जी हाँ अपने बेटे आरियन खान पर खुद शारुक खान को ही भरोसा नहीं है आरेन खान पर उसके behavior पर शारुक का भरोसा तूट चुका है उट चुका है और इसलिए शारुक ने आरेन पर ही बेन लगा दिया है गेट पर ताला जर दिया है और तीन तरह की शर्ते लगा दिया है अब वो क्या-क्या है तीन शर्ते वो आप पहले देखिए तो जमानत के ओर्डर में साफ साफ लिखा है कि आरियन खान बिदेश नहीं जा सकते क्योंकि उनका पासपोर्ट जमा होगा और शारुक खान ने खुद ही NCB के पास अपनी बेटे आरियन का पासपोर्ट जमा करवा दिया है लेकिन शारुक को फिर भी लगता है कि आरियन खान अपनी दोस्तों के इंफ्लूइंस में आ सकता है अब शारुक खान ने आरियन पर बैन लगाया और पहली शर्ट आरियन के लिए ये रखी है कि आरियन खान घर से बाहर निकलेगा ही नहीं जी हाँ शारुक ने साफ साफ अपने स्टाप को हिदायत दे दिया कि आरेन खान उनकी मर्जी के बगैर घर से बाहर नहीं जाएगा आरेन के लिए घर के गेट पर ताला लगा दिया गया है और गेट कीपर को सिक्यूरिटी टीम को सिर्फ शारुक खान के ही कहने पर आरेन को घर से बाहर जाने देने का आदेश दिया गया है इसमें गौरी खान की भी भूमिका नहीं होगी जी हाँ गौरी खान की बात को भी सिक्यूरिटी गाड नहीं सुनेगा और ये साफ साफ सीधा आदे सिक्यूरिटी टीम को दे दिया गया है शारुक खान की तरफ से और इसका मतलब यही है कि शारुक खान नहीं चाहते हैं कि आरेन खान घर से बाहर कहीं भी निकल जाए और फिर से परिशानी खड़ी हो जाए और कहीं जामानत नरद हो जाए अब शारुक खान की दूसरी शर्थ गेट के दूसरी तरफ लगे ताले की है जी हाँ शारुक के आदेश के बाद आरेन का घर से निकलना तो नामुम्किन है वहीं शारुक ने आरेन के दोस्तों के लिए भी घर में एंट्री बंद करा दिये और उनके लिए गेट के बाहर ताला लगा दिया है और यहां भी शारुक ने आरेन को साप साप कह दिया है कि अ आरियन से मिलने कोई भी घर के अंदर नहीं आ पाएगा। सूत्रों के मताबिक शारुक खान को भरोसा नहीं है कि आरियन खान दोस्तों से ना मिले। जी हाँ जमानत और्डर में साफ साफ लिखाया कि आरियन इस केस में शामिल अपने किसी भी दोस्तों से नहीं मिलेंगे कोई बात नहीं करेंगे और किसी भी गवा को सबूत को छेड़ चाड़ करने की कोशिश तक नहीं करेंगे और शारुक को लगता है कि ना समझी में आरिय भी करवा सकती हैं और इसलिए शारुक खान चाहते हैं कि किसी भी कीमत पर आरियन की जमानत रद ना हो लहाजा आरियन के दोस्तों की एंट्री पर सीधे सीधे बैन लगा दिया गया है शारुक खान की आरियन के लिए तीसरी शाथ सबसे बड़ी है और वो ये है कि आरियन किसी के भी साथ मेसेजिस में कोई चैट नहीं करेगा जी हाँ शारुक को भी पता है कि आरियन की चैट के वज़े से ही वो ज्यादा इस मामले में लंबा खिच गया लंबा मामला फस गया और ज्यादा दिन तक आरियन को जेल के अंदर रहना पड़ा और यही चैट आगे भी आरियन खान की मुश्किलें बढ़ा सकती है क्योंकि अभी आरियन खान को बरी नहीं किया गया आरियन को अभी सर्फ जमानत मिली है और यही नहीं चैट डिलीट करने का भी कोई पायदा नहीं है कोई मतलब नहीं है NZB के पास वो सारे हतकंडे मौजूद हैं वो सारे डिलीट चैट्स भी निकाल लेती हैं और इसलिए शारुक खान ने साथ सापका है कि किसी से भी चैट नहीं होगी फोन पर भी सिर्फ जरूरत पढ़ने पर ही बात की जाएगी नहीं तो फिलाल किसी भारी से आरियन खान नह सकता है और इसलिए आरियन पर ये तीन तरह की शर्तों के साथ बेन लगाया गया और अगर आरियन शारुक की बात नहीं मानी जमानत की शर्तें तो पिर से जेल जाने से उसे कोई बचा नहीं पाएगा और साथी साथ अगर दोबारा जेल जाना पड़ा तो दोबारा से जमा और इसलिए लिहाजा पूरी तरह से आरिन खान पर बैन लगाने हैं।